डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम पहले पार्ट के जो अंत में प्रश्न उत्तर दिए गए हैं उनमें प्रश्न संख्या 11 से लेकर 20 तक समझेंगे। पिछले वीडियो में हमने 10 प्रश्नों तक के उनके उत्तरों को समझ लिया था। अब अपन 11 से लेकर के और अंत में इस पाठ में जो 20 क्वेश्चन है इन पूरे 20 प्रश्नों को यहां तक देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 11 से। यहाँ क्वेश्चन नंबर 11 है, वियोजन अभिक्रिया को संयोजन अभिक्रिया के विपरीत क्यों कहा जाता है? इन अभिक्रियाओं के लिए समीकरण दीजिए। देखिए, इस पाठ का नाम है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण। तो रासायनिक अभिक्रियाएं अपने सिलेबस में संयोजन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया, अपघटन अभिक्रिया, वियोजन को अपघटन कहते हैं, ठीक है, विस्थापन और द्विविस्थापन अभिक्रिया, ऑक्सीकरण अपचयन, ऑक्सीकरण को उपचयन भी कहते हैं, ऊष्माशोषी, ऊष्माक्षेपी और अवक्षेपण अभिक्रियाएं, ये इतनी प्रकार की अभिक्रियाएं अपने इस पाठ्य पुस्तक में हैं। तो जब कभी भी प्रश्न अभिक्रिया का आता है तो उसके साथ में समीकरण लिखना जरूर आएगा, ठीक है। अगर नहीं पूछा गया है तब भी हमें समीकरण जरूर लिखना है, ठीक है। अब देखिए यहां पर शुरुआत अपन दो अभिक्रियाओं से करते हैं। संयोजन अभिक्रिया का मतलब होता है जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर के या जुड़ करके एक उत्पाद बनाएं, ठीक है, वो तो होती है संयोजन अभिक्रिया। और वियोजन या अपघटन का मतलब होता है टूटना, कोई एक पदार्थ है वो टूट करके दो या दो से अधिक उत्पाद बना ले, ठीक है, तो ये एक दूसरे के विपरीत होती हैं। तो इसका आंसर आपको कहां से कैसे लिखना है, तो इसके लिए मैं आपको लिए चलता हूं अपनी पाठ्य पुस्तक में ही, जो पाठ के अंत में आपने क्या सीखा, कुछ पॉइंट यहां दिए गए हैं, देखो आपने क्या सीखा, ठीक है, इसका आंसर आपको यही मिलेगा। पहले तो आपको लिखना है संयोजन अभिक्रिया के बारे में। संयोजन अभिक्रिया में दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक नया पदार्थ बनाते हैं, ठीक है, ये लाइन यहां से लिखनी है। और वियोजन लिखना है उसके बाद में क्या, वियोजन अभिक्रिया संयोजन अभिक्रिया के विपरीत होती है। कैसे होती है? वियोजन अभिक्रिया में एकल पदार्थ यानी कि एक पदार्थ वियोजित होकर यानी कि टूटकर दो या दो से अधिक पदार्थ बनाता है। कहने का मतलब संयोजन में तो क्या हुआ था, संयोजन के अंदर बहुत सारे पदार्थ मिलकर के एक पदार्थ बना रहे थे, और वियोजन में क्या हो रहा है कि एक पदार्थ जो है वो टूट करके बहुत सारे उत्पाद बना रहा है, ठीक है। तो आपको ये जो परिभाषा लिखी है पाठ्य पुस्तक में, यहां तक दोनों परिभाषाएं आपको लिखनी है, पहली बात। फिर ये प्रश्न पूछ रहा है कि इन दोनों के अपन को क्या लिखने हैं, समीकरण लिखने हैं।
विपरीत की बात होगी, क्यों कहते हैं विपरीत? क्योंकि संयोजन में तो पदार्थ जुड़ते हैं और वियोजन में पदार्थ टूटते हैं, ठीक है। तो इन अभिक्रियाओं के समीकरण जो है वो देखेगा अपनी पाठ्य पुस्तक में ही, रासायनिक अभिक्रियाओं के जो प्रकार हैं उनमें सबसे पहला प्रकार ही संयोजन है। तो संयोजन के लिए आप ये समीकरण याद कर लीजिए, ये वाला, ठीक है। इसमें एक पदार्थ है, सॉरी दो पदार्थ हैं, कैल्शियम ऑक्साइड और ये जल के साथ में जुड़ करके एकल उत्पाद बनाता है। संयोजन का मतलब क्या है? इसमें दो या दो से अधिक पदार्थ या अभिकारक, ये अभिकारक हैं, इधर वाले क्या है अभिकारक, और इधर जो बनता है वो क्या होता है उत्पाद, ठीक है। यानी कि ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर या जुड़कर या संयोग करके एकल उत्पाद बनाते हैं, एकल यानी कि एक उत्पाद, सिंगल प्रोडक्ट, एक चीज बनती है, तो उससे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ भी लिखा है ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं, संयोजन। यह समीकरण आपको लिखना है। कैल्शियम ऑक्साइड बिना बुझा हुआ चूना भी इसको कहते हैं, ठीक है। जब इसके साथ पानी मिलेगा तो ये बुझा हुआ चूना बना लेगा, यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना लेगा, कुछ मात्रा में उष्मा भी निकलेगी, ठीक है। तो ये आपको लिखना है संयोजन के लिए। दूसरा ये वियोजन की बात पूछ रहा था, ठीक है। तो दूसरी अभिक्रिया देखो अपनी वियोजन के ये रही अपघटन अभिक्रिया या वियोजन अभिक्रिया। आप अपने पास किताब में, किताब अपने पास रखिएगा और वहां से आप इसको मार्क कर लीजिए कि क्वेश्चन नंबर इलेवन, ग्यारह का जो उत्तर है वो यहां से यहां तक है। ये समीकरण आपको लिखना है। वियोजन किसे कहते हैं? ऐसी अभिक्रिया जिसमें एक अभिकारक टूट कर या वियोजित होकर दो या दो से अधिक उत्पाद बना रहा है। देखो उत्पाद यहाँ पर तीन बन रहे हैं, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं। यहाँ पर क्या है, फेरस सल्फेट था एफ ई एस ओ फोर, ये इसको जब उष्मा देंगे यानी कि गर्म होगा, ये इसको गर्म करेंगे, ठीक है, ताप देंगे तो ये टूट जाएगा, फेरिक ऑक्साइड बना लेगा और साथ में सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड बन जाएगा। तो ये वियोजन अभिक्रिया होगी। क्या लिखा है देखो यहां से, इस अभिक्रिया में एकल अभिकर्मक टूटकर छोटे छोटे उत्पाद बनाता है, प्रदान करता है, वियोजन अभिक्रिया कहलाती है। यह तो बात हुई अपने क्वेश्चन नंबर इलेवन की, संयोजन और वियोजन अभिक्रिया और उनके समीकरणों की। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि उन वियोजन अभिक्रियाओं के एक एक समीकरण दीजिए या लिखिए जिसमें ऊष्मा, प्रकाश एवं विद्युत के रूप में ऊर्जा प्रदान की जाती है। देखो वियोजन का मतलब अभी अपने पढ़ा टूटना। अब कोई भी पदार्थ कब टूटेगा? जब उसको किसी प्रकार की ऊर्जा दी जाएगी। अब वो ऊर्जा ऊष्मा के रूप में हो सकती है, ऊष्मा या ताप एक ही बात है, उसको गर्म करेंगे तो टूट जाएगा, या फिर उसको प्रकाश देंगे तब वो टूट जाएगा, या फिर उसमें विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो टूट जाएगा। कहने का मतलब वियोजन अभिक्रिया जो है वो तीन प्रकार की होती है, तापीय या ऊष्मीय अपघटन, प्रकाशीय अपघटन और विद्युत अपघटन, ठीक है। कोई पदार्थ जो टूटता है तो वो किसी ऊर्जा के मिलने के कारण टूटेगा। ऊर्जा ताप या ऊष्मा के रूप में हो सकती है, प्रकाश या विद्युत के रूप में हो सकती है। तो हमें इन तीनों के लिए एक एक समीकरण लिखना है। देखो यहाँ पर भी बात वो कर रहा है, समीकरण लिखना है।
ठीक है, तो अपन वापस आते हैं अपनी अभी जो अपने पढ़ा था अपघटन अभिक्रिया में। देखिए ये रहा अपना मेन हेडिंग, वियोजन या अपघटन अभिक्रिया। तो ये जो समीकरण है ये आपका उष्मा के लिए है। देखो यहाँ पर उष्मा इसको मिल रही है ना, उष्मा दे रहे हैं, यहाँ उष्मा है ना, हीट या उष्मा है ना, या ताप बोल दीजिए, एक ही बात है। या फिर एक आप इस प्रकार से एक त्रिभुज का निशान ये भी लगा सकते हो, ये भी उष्मा के लिए ही है, ठीक है ना, ये जो सिंबल है ये उष्मा के लिए ही है। तो इस प्रकार से फेरस सल्फेट है, ये उष्मा पा करके ये अपघटित होता है, टूटता है, तो ये उष्मीय अपघटन कहलाएगा। ये समीकरण हो गया उष्मा के लिए। दूसरा आपको समीकरण जो है वो करना है विद्युत के लिए। देखो विद्युत वाला जो है एग्जाम्पल वो यहाँ पर है, ये रहा क्रियाकलाप जो एक पॉइंट सात है ना, ये विद्युत विद्युत अपघटन के लिए समीकरण आपकी पाठ्य पुस्तक में नहीं दिया गया है, इसलिए मैं आपको लिए चलता हूं अपने जो मेरे नोट्स हैं उन नोट्स में। तो नोट्स में देखिएगा विद्युत अपघटन यानी कि पानी को अपन अगर विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे, पानी के अंदर अपन करंट देंगे, विद्युत धारा यानी कि बिजली प्रवाहित करेंगे, ठीक है, तो उसके अंदर पानी जो है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में टूट जाएगा, क्योंकि पानी का सूत्र क्या होता है H2O, ठीक है, तो हाइड्रोजन गैस, ये रहा अपना क्रियाकलाप एक पॉइंट सात, ठीक है, ये इसमें पानी भरा हुआ है, ये बैटरी जोड़ रखी है अपने, है ना, सेल, तो इसमें जो अपन इसको विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो ये पानी टूट जाएगा। तो ये रहा आपका समीकरण, समीकरण ये है, आपको ये लिखना है। ये जल है, पानी है, विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस में अपघटित हो गया, टूट गया, कौन, पानी टूट गया, दो या दो से अधिक पदार्थों में, दो पदार्थों में टूट गया ये, ठीक है ना, तो ये विद्युत अपघटन कहलाता है। दूसरा हो गया विद्युत अपघटन का। तीसरा फिर अपन को करना है प्रकाश अपघटन। देखो प्रश्न में पूछ रहा था तीन प्रकार के अपघटन, तो प्रकाश अपघटन की बात करेंगे। ये रहा प्रकाश अपघटन, देखो यहाँ एग्जांपल दे रखा ना क्रियाकलाप में, ये रहा सूर्य का प्रकाश आ रहा है, ठीक है, इसमें सिल्वर क्लोराइड रखा है चाइना डिश के अंदर। जब इसको सिल्वर क्लोराइड को अपन यहाँ धूप में रख देंगे, देखो ये रहा सिल्वर क्लोराइड, इसको सूर्य के प्रकाश में रखेंगे तो सूर्य के प्रकाश से यानी धूप मिलने से ये सिल्वर क्लोराइड जो है वो टूट जाएगा, अपघटित हो जाएगा, वियोजन हो जाएगा इसका, तो बन जाएगा सिल्वर अलग हो गया, सिल्वर यानी कि चांदी अलग हो जाता है और क्लोरीन गैस अलग हो जाती है। तो इस प्रकार से सिल्वर क्लोराइड में से अगर अपन उसको धूप में रखते हैं तो क्लोरीन गैस और सिल्वर दोनों को अलग अलग कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया प्रकाश अपघटन। तो अपना क्वेश्चन क्या था देखिएगा, उसमें अपघटन पढ़ लिया अपन ने, प्रकाश अपघटन पढ़ लिया और विद्युत अपघटन, तीनों के लिए एक एक समीकरण लिखने थे अपन को। वो समीकरण मैंने जो बताया है वहां से आप लिख लीजिएगा। चलिए फिर आते हैं अपन क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। विस्थापन एवं द्विविस्थापन अभिक्रियाओं में क्या अंतर है, इन अभिक्रियाओं के समीकरण लिखिए। देखिए ये परिभाषाएं आपको पाठ्य पुस्तक में जहां विस्थापन द्विविस्थापन पढ़ेंगे वहां भी मिल जाएंगी, और जो मैंने अभी बताया आपको कि पाठ के अंत में जो अभ्यास यहाँ पर जो आपने क्या सीखा जो दिए गए हैं महत्वपूर्ण बिंदु, वहां भी आपको मिल जाएंगे। तो ये तो रहा विस्थापन अभिक्रिया का परिभाषा और ये है द्विविस्थापन अभिक्रिया की परिभाषा। तो आप यहां से याद कर लीजिए, दोनों आसान तरीके से आपको याद हो जाएगा, ठीक है, दोनों एक साथ हैं।
विस्थापन में क्या होता है, जब कोई एक तत्व है दूसरे तत्व को उसके यौगिक से विस्थापित कर देता है, यानी कि वो एक परमाणु है, एक तत्व है, वो किसी दूसरे यौगिक के एक तत्व को हवा से हटा देता है तो उसे विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। और द्विविस्थापन अभिक्रिया में क्या होता है, दो अलग अलग परमाणु या परमाणुओं के समूह या फिर आयन बोल दीजिए, ठीक है, का आपस में आदान प्रदान होता है, यानी कि आयनों का आदान प्रदान होता है, वो द्विविस्थापन अभिक्रिया होती है। द्वि यानी कि दो का आदान प्रदान होगा, ठीक है, विस्थापन में तो केवल एक का होता है और द्विविस्थापन में दो परमाणुओं का यानी कि दो आयनों का आदान प्रदान होता है। अब इनको अपन समीकरण से समझेंगे कि विस्थापन और द्विविस्थापन कैसे होती है। चलिए पहले बात करते हैं विस्थापन अभिक्रिया की। विस्थापन अभिक्रिया का सबसे बढ़िया जो एग्जाम्पल है वो आपको ये याद करना है, ये समीकरण आपको लिखना है। यहाँ पर एफ ही यानी कि आयरन, लोहा, और अपन ने इसको C U S O four copper sulphate के साथ में इसकी अभिक्रिया कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये एक तत्व है और ये दूसरा ये यौगिक है। यौगिक का मतलब क्या होता है, जिसमें दो या दो से अधिक प्रकार के परमाणु हो, जैसे कॉपर भी है इसमें, सल्फर भी है, ऑक्सीजन भी है ना, तो ये यौगिक है। इसमें केवल एफ ही अकेला ही है लोहा, तो ये तत्व कहलाएगा, ठीक है। तो ये एक तत्व है, ये यहाँ से क्या करेगा, इस कॉपर दूसरे तत्व को हटा देगा। किसमें से, इस पूरे यौगिक में से, ये पूरा यौगिक नहीं है, इस यौगिक में से केवल किसको हटाएगा, किसी एक तत्व को हटा देगा, यानी कॉपर को यहाँ से हटा देता है। देखो कॉपर को अलग कर देता है और खुद यहाँ पर ये जो एफ ही है ना, ये ये एस ओ फोर के पास में बैठ जाता है। देखो ये बैठ गया, एफ एस ओ फोर बन गया अब, ठीक है। तो यहाँ से इस एफ ने क्या किया, इस कॉपर को हटा दिया, विस्थापित कर दिया, इसे ही विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या लिखा देखो, इस अभिक्रिया में लोहे ने दूसरे तत्व कॉपर को कॉपर सल्फेट के विलयन से विस्थापित कर दिया या हटा दिया है, इस अभिक्रिया को ही विस्थापन अभिक्रिया कहेंगे। तो ये आपको लिखना है इसमें। अब आप ये कहोगे सर इसने इसको क्यों हटाया, देखिए मैंने इसके लिए आपको कई बार एग्जांपल से समझाया है। जो ज्यादा क्रियाशील होगा, ये एफ ही जो है वो अधिक क्रियाशील है, किससे, इस कॉपर से ज्यादा क्रियाशील है, तो जो कमजोर होगा वो तो बेचारा हट जाएगा, अलग हो जाएगा, और ये जो अधिक क्रियाशील तत्व है वो कम क्रियाशील तत्व के स्थान पर आ जाता है, ठीक है, उसको प्रतिस्थापित कर देता है, हटा देता है या विस्थापित कर देता है, एक ही बात है। तो ऐसा इस कारण से हुआ। ये तो हुई अपनी विस्थापन अभिक्रिया की बात। अब पढ़ते हैं द्विविस्थापन। द्विविस्थापन में क्या होगा, दोनों तत्व हैं, देखो ये आपको समीकरण याद रखना है, दो यौगिक हैं, सॉरी, ये सोडियम सल्फेट यौगिक है ना, क्यों, क्योंकि इसमें सोडियम है, सल्फर है, ऑक्सीजन है, अलग अलग प्रकार के परमाणु है, ठीक है, तो ये यौगिक कहलाएगा। इसी प्रकार से बेरियम और क्लोरीन, ठीक है, बेरियम क्लोराइड अलग अलग प्रकार के हो गए। अब आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, जब भी किसी तत्व के अंदर अपने दो परमाणु होते हैं, ठीक है, दो से अधिक होते हैं, तो पहला तो होता है धनायन, सोडियम पॉजिटिव है, धनायन है। दूसरा होगा एसओ फोर जो सल्फेट है, ये ऋणायन होगा हमेशा, पहले धनायन को लिखा जाएगा। इसी प्रकार से बेरियम में पहला क्या धनायन और दूसरा क्या ऋणायन। अब ये दो यौगिक हैं, इन दोनों यौगिकों में क्या होगा, आयनों का आदान प्रदान होगा। कैसे, सोडियम पहले किसके साथ बैठा हुआ है, एसओ फोर के पास में बैठा हुआ है, ठीक है। इसी प्रकार से बेरियम किसके पास बैठा है? क्लोरीन के पास बैठा है। परंतु इधर देखिएगा, ये बेरियम जो है ये तो जुड़ जाएगा इसे SO4 के साथ, ये जुड़ गया, देखो यहाँ पर आ गया ना। और ये जो Na है सोडियम, ये जुड़ जाएगा इस क्लोरीन के साथ, ठीक है, ये जुड़ गया, ये लो सोडियम क्लोराइड बन गया। कहने का मतलब यहाँ आयनों का आदान प्रदान होता है आपस में, ठीक है। इसका जो धनायन है वो इसके ऋणायन के साथ जुड़ जाएगा, इसका जो धनायन है वो इसके ऋणायन के साथ जुड़ जाएगा। तो ये आयनों का आदान प्रदान होता है। तो ध्यान ये रखना आपको, ऐसा मत कर देना कि आप ये धनायन धनायन को जोड़ दो कहीं, सोडियम को और बेरियम को जोड़ दो आप, है ना, ये नहीं जुड़ेंगे कभी। एक हमेशा धनायन जो होगा, दूसरा ऋणायन होगा। सोडियम धनायन होता है, ठीक है, बेरियम भी धनायन है, पहले जो लिखा जाएगा वो धनायन होगा, ठीक, ऐसे आपको याद रखना है। दूसरा वाला क्या होता है? ऋणायन होता है। तो एक धनायन एक ऋणायन होगा। यहाँ सोडियम धनायन सल्फेट ऋणायन, सो, सॉरी बेरियम धनायन सोडियम, और यहाँ सोडियम भी धनायन, ठीक है, सल्फेट ऋणायन और क्लोरीन भी ऋणायन। तो धनायन प्लस माइनस और एक ये प्लस माइनस ये हो गई। तो इस प्रकार से दो आयनों का, दो यौगिकों में, ये दो यौगिक हैं, एक यौगिक ये, एक यौगिक ये, इनमें आयनों का आदान प्रदान होता है, दो का होता है, तो इसको कहते हैं द्विविस्थापन। तो आपको ये समीकरण याद रखना है। चलिए अपना ये क्वेश्चन भी हुआ, क्वेश्चन नंबर अपना बात कर रहे हैं विस्थापन द्विविस्थापन तेरह का प्रश्न भी हो गया, ठीक है। इनमें दोनों में अंतर के लिए परिभाषा लिखनी है, फिर उनके समीकरण लिखने हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सिल्वर के शोधन में, देखो शोधन का मतलब क्या है, जो धातुएं होती है ना, सिल्वर जो चांदी है, जैसे तांबे की खान है, लोहे की खान है ना, आपने अपने राजस्थान के अंदर जो Jhunjhunu जिले के अंदर कॉपर या खेतड़ी, जिसको खेतड़ी जो कस्बा है, ठीक है, वहां तांबे की खान है। इसी प्रकार से अपने उदयपुर में, चित्तौड़गढ़ में जो है शीशे जस्ते की खान है, ठीक। तो ये जो धातु को निकालते हैं तो ऐसा थोड़ी ना है कि वहां जैसे सोने की खान है, चांदी की खान है, तो वहां सीधा सोना निकलता है, वो मिट्टी के अंदर मिली होती हैं। तो उनको अलग अलग प्रक्रियाओं के द्वारा अलग अलग प्रक्रमों से उनको साफ करते हैं, शुद्ध करते हैं, मिट्टी को और गंदगी को हटाते हैं, तो उस प्रक्रिया को कहते हैं शोधन, ठीक है। तो जो चांदी की खान है उसमें से चांदी को अपन बिल्कुल शुद्ध चांदी प्राप्त करने के लिए उसमें से अशुद्धियों को हटाएंगे तो वो प्रक्रिया शोधन कहलाएगी। तो जो सिल्वर की चांदी का शोधन करते हैं तो उसमें कौन सी प्रक्रिया अपनाते हैं, क्या होता है, चांदी के साथ में सिल्वर नाइट्रेट, सिल्वर नाइट्रेट जुड़ा होता है, सिल्वर के साथ में क्या जुड़ा होता है, नाइट्रेट, ठीक है। अब ये सिल्वर नाइट्रेट जुड़ा हुआ है तो अपन को सिर्फ चांदी चाहिए, चांदी को अलग करना है, इसलिए इस सिल्वर नाइट्रेट के विलयन से सिल्वर प्राप्त करने के लिए क्या करेंगे, कॉपर धातु द्वारा विस्थापन किया जाएगा। यानी कि सिल्वर नाइट्रेट के साथ में अपन कॉपर जोड़ेंगे तो कॉपर क्या कर देगा, कॉपर जो इस सिल्वर को तो हटा देगा और खुद यहाँ पर ये जो कॉपर है अकेला था पहले, यहां आ जाएगा सिल्वर की जगह कॉपर, ठीक है। तो कॉपर नाइट्रेट बन जाएगा और सिल्वर अलग हो जाएगा। इस प्रकार से सिल्वर जो चांदी है उसको अलग कर लेते हैं, ठीक। तो इस प्रक्रिया के लिए अभिक्रिया लिखिए, यानी कि समीकरण लिखना अपन को, सीधी सी बात यह है। तो चलिए अपन को मैं आपको लिए चलता हूं अपने नोट्स के अंदर।
जो नोट्स हैं उनमें देखिएगा आप, इस नोट्स की आप पीडीएफ फ़ाइल जो है वो आपको भेज दी जाएगी, उसमें आप देख सकते हो। ये रहा उत्तर नंबर 14, ठीक है, उत्तर नंबर 14। सिल्वर के शोधन में सिल्वर नाइट्रेट के विलयन से सिल्वर प्राप्त करने के लिए कॉपर धातु द्वारा विस्थापन किया जाता है। ये तो पर्सन की लैंग्वेज आ गई यहाँ तक। अब ये क्यों किया जाता है? क्योंकि कॉपर सिल्वर से अधिक क्रियाशील है। ये इनकी एक प्रकार की विस्थापन अभिक्रिया है जो अभी तेरह के प्रश्न में पढ़ी थी अपन ने, विस्थापन अभिक्रिया, वही बात है। तो यहाँ सिल्वर जो है वो कॉपर जो है वो क्या करेगा, सिल्वर को हटा देगा। अभिक्रिया से समझिए आप, ये रहा सिल्वर नाइट्रेट, लिखा हो देखो सिल्वर नाइट्रेट, सिल्वर नाइट्रेट का विलयन है, ठीक है, एक लिखा ना, एक विलयन, ठीक है। सिल्वर प्राप्त करने के लिए कॉपर धातु, ये रहा कॉपर धातु, ये सॉलिड अवस्था में, ठोस अवस्था में। तो यहाँ पर ये कॉपर क्या करेगा, इस एजी को यहाँ से विस्थापित कर देगा, हटा देगा, ठीक है, खुद यहाँ बैठ जाएगा और चांदी को बेचारे को अलग कर देगा। और ये अपन चाहते क्या है, अपन ये चाहते हैं कि शुद्ध चांदी प्राप्त हो जाए, क्योंकि अपन चांदी का सिल्वर का शोधन कर रहे हैं। तो इस अभिक्रिया के द्वारा चांदी का शोधन किया जाता है। और यहाँ पर जो कॉपर है वो नाइट्रेट के साथ जुड़ जाएगा, तो ये बन जाएगा कॉपर नाइट्रेट। क्लियर? तो ये समीकरण आपको लिखना है यहाँ पर, और ये भाषा लिखनी है क्योंकि कॉपर जो है सिल्वर से अधिक क्रियाशील है। ये जो ज्यादा क्रियाशील होगा वो अपने से कम क्रियाशील या अक्रिय धातु को वहाँ से हटा देता है। अब आप कहोगे सर हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा ज्यादा क्रियाशील है, यानी कि कौन सा ज्यादा ताकतवर है, कौन सा कमजोर है। इसके लिए देखो आपकी जो किताब है दसवीं क्लास में, उसमें तीन के पाठ में एक ये सक्रियता श्रेणी टेबल नंबर 3.2, तीन का पाठ देखिएगा, 3.2 की जो सारणी है उसमें सक्रियता श्रेणी का नाम लिखा है, उस वहाँ लिखा है सबसे ज्यादा सक्रिय तो पोटेशियम होता है, उससे कम फिर सोडियम, फिर कैल्शियम, ठीक है ना, दिख रहा है ना आपको ये। तो यहाँ देखो ये सबसे अधिक, ये तो सबसे ज्यादा क्रियाशील है, और नीचे चांदी और ये गोल्ड सोना ये सबसे कम क्रियाशील है। तो बात क्या कर रहे थे कॉपर की, ये कॉपर जो है ये क्या है, ऊपर है, ठीक है, और चांदी जो है वो नीचे है, यानी कि ये कम क्रियाशील है चांदी, कॉपर अधिक क्रियाशील है, तो अधिक क्रियाशील क्या कर देता है, कम क्रियाशील को विस्थापित कर देता है, हटा देता है। इस सारणी को थोड़ा सा आपको याद करना पड़ेगा, जब इसको दो तीन बार देखोगे तो याद हो जाएगा ये, ठीक है। इसको आप अलग से भी नोट कर सकते हो, इस सारणी को आप लिख सकते हो या तीन के पार्ट से याद कर सकते हो। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की, 15 का क्वेश्चन। अब अवक्षेपण अभिक्रिया से क्या समझते हैं, उदाहरण देकर समझाइए। देखो मैंने कई बार बताया कि पाठ के अंत में जो पीछे जो यहाँ पर अपन को ये मिला है, ये रहा अवक्षेपण अभिक्रिया से अवलेय लवण प्राप्त होता है, ठीक है। इसकी बजाय अपनी पाठ्य पुस्तक में आप देखेंगे तो वहाँ थोड़ा सा आपको अच्छा मिलेगा इसका, ये रहा द्विविस्थापन अभिक्रिया जो है ना, अभी अपने पढ़ी थी द्विविस्थापन अभिक्रिया, उस द्विविस्थापन अभिक्रिया में ही इस अवक्षेपण अभिक्रिया का उदाहरण भी है, परिभाषा भी है। जिस अभिक्रिया में अवक्षेप का निर्माण होता है उसे अवक्षेपण अभिक्रिया कहते हैं। अब देखो अवक्षेपण क्या होता है, अविलेय पदार्थ बनता है, यानी कि अविलेय का मतलब जो पानी में घुलता नहीं है, ठीक है। जैसे मिट्टी को आप पानी में घोलोगे तो वो घुलेगी नहीं, पेंदे में बैठ जाती है। ठीक ठीक वैसे ही जब अपन दो पदार्थों की, दो या दो से अधिक पदार्थों की अभिक्रिया करवाते हैं, ठीक है, तो उसमें कभी-कभी, हमेशा ऐसा नहीं होता, कभी-कभी अवक्षेप भी बन जाता है। कुछ अभिक्रियाओं में अवक्षेप बनता है जो कि पानी में नहीं घुलता, अविलेय पदार्थ बनता है, यानी कि अवक्षेप हमेशा अविलेय पदार्थ होगा और नीचे पेंदे में बैठ जाता है। जो परख नली है या बीकर है जिसमें भी अपन ने अभिक्रिया करवाई है, उसके पेंदे में नीचे तल में बैठ जाता है। तो ये इसका अवक्षेप है और ये हमेशा सॉलिड होता है, ठोस होता है, ठीक है। दूसरा बना इसमें NaCl जो कि जलीय विलयन है इसका। तो यहाँ पर ये जो BaSO4 बना है, ये एग्जाम्पल आपको द्विविस्थापन अभिक्रिया का एग्जाम्पल वही है, इसको आपको दो जगह काम में ले सकते हो। अगर द्विविस्थापन अभिक्रिया पूछी गई है तो भी आपको ये समीकरण लिखना है, और यदि अवक्षेप अभिक्रिया पूछी है तो अवक्षेप अभिक्रिया के लिए भी आपको यही समीकरण याद करना है। तभी तो मैं बार बार कहता हूं कि मेरे जो आपको जो बता रहा हूं मैं, जो अभिक्रियाएं वो आप याद रखिएगा। कुछ अभिक्रियाएं दो दो जगह काम आ रही हैं, आपको अलग से अभिक्रिया याद नहीं करनी पड़ेंगी, ठीक है। ज्यादा आपको याद नहीं करना पड़े इसलिए आपको मैं इस तरीका बता रहा हूं कि एक अभिक्रिया को आप दो जगह काम में लीजिएगा, ठीक है। तो यहां से अपना प्रश्न का उत्तर हो गया ये अवक्षेपण वाला, ठीक। क्वेश्चन नंबर 16 है, ऑक्सीजन के योग, योग माने जुड़ना, अगर ऑक्सीजन किसी पदार्थ के साथ जुड़ता है तो उसे तो ऑक्सीकरण कहते हैं, ठीक है। ऑक्सीकरण बोल दो या उपचयन बोल दो, एक ही बात है। ऑक्सीजन के योग या हास, हास का मतलब कमी होना या हटना, अगर ऑक्सीजन किसी पदार्थ से हट जाता है तो उसे अपचयन कहते हैं, ठीक है। यह ऑक्सीकरण और अपचयन की परिभाषा है। ऑक्सीजन का जुड़ना तो ऑक्सीकरण है और ऑक्सीजन का हटना या कमी होना अपचयन कहलाता है, इतना याद रखिए आप। इसके आधार पर निम्न पदों की व्याख्या कीजिए, प्रत्येक के लिए दो दो उदाहरण दीजिए, यानी कि ऑक्सीजन का जुड़ना और हटना, इसके लिए इन पदों की व्याख्या करने के लिए अपन को एक तो ये उपचयन यानी कि इसको ऑक्सीकरण कहते हैं, दूसरा है अपचयन। ऑक्सीजन का जुड़ना तो क्या कहलाता है उपचयन, और ऑक्सीजन का हटना क्या कहलाता है अपचयन, ठीक है। अब इनको अपन यहां अपने पाठ्य पुस्तक में देखें तो ऑक्सीकरण अपचयन अपने ये रहा, उपचयन व अपचयन, यानी कि ऑक्सीकरण और अपचयन। देखो नाम ही क्या है, ऑक्सीकरण यानी कि ऑक्सीजन का जुड़ना, ठीक। तो आप ये अभिक्रिया देखिएगा यहां से, एक बार थोड़ा सा इसको समझते हैं क्रियाकलाप से कि अपन ने यहां पर क्या लिया कि एक ये अपने पास कोई चाइना डिश है, यानी कि ये कटोरी नुमा एक संरचना है, कटोरी है, कटोरी होती है, ठीक है, प्याला बोल दीजिए। इसमें कॉपर का चूर्ण लिया, तांबा ना कॉपर, वो ले लिया अपन ने, और इसको गर्म करते हैं तो कॉपर चूर्ण की सतह पर कॉपर ऑक्साइड की काली परत चढ़ जाती है, यानी कि जो कॉपर जो है ये तांबे का जो रंग था वो भूरे रंग का था पहले, ठीक है, या इसको ऐसे कह सकते हैं कि अपन हल्का पीले रंग का था, ठीक है। तांबे के बर्तन आपने देखे होंगे, पीले चमकदार या भूरे रंग के होते हैं, परंतु जब गर्म करेंगे तो ये काले रंग का हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कॉपर के साथ में ऑक्सीजन जुड़ जाती है और कॉपर के साथ में ऑक्सीजन जुड़ते क्या बन जाएगा, कॉपर ऑक्साइड बन जाता है, ठीक है। तो कहने का मतलब यहाँ क्या हुआ, इस कॉपर के साथ में ये ऑक्सीजन जुड़ गया, देखो जुड़ गया ना, ये रहा इधर, ये जुड़ गया उत्पाद के अंदर, ठीक है। तो ये इसका मतलब क्या हुआ, कॉपर का ऑक्सीकरण हुआ है। अपन को पढ़ना क्या है, ऑक्सीकरण या अपचयन के बारे में। तो ऑक्सीकरण किसे कहते हैं, जब किसी पदार्थ के साथ में ऑक्सीजन का योग होता है, ठीक है, ऑक्सीजन जुड़ती है तो उसे ऑक्सीकरण कहते हैं, पहली बात। दूसरा अपचयन के बारे में पूछ रहा था, तो मैंने अभी बताया कि जब किसी पदार्थ से ऑक्सीजन हटती है या ऑक्सीजन का ह्रास होता है तो उसे अपचयन कहेंगे। अब जैसे मान लीजिए कॉपर ऑक्साइड जो अभी जो बना था ना, ये इस अभिक्रिया में ये रहा, ठीक है, इसको यहां लिख दिया और इसके साथ में हाइड्रोजन जोड़ दीजिए, हाइड्रोजन गैस प्रवाहित करेंगे, यानी कि यदि इस गर्म पदार्थ के ऊपर हाइड्रोजन गैस प्रवाहित की जाए तो सतह की काली परत भूरे रंग की हो जाती है, वापस भूरे रंग की हो जाएगी, यानी कि ये कॉपर अलग हो जाएगा। कॉपर के साथ में क्या जुड़ा हुआ था ऑक्सीजन, और ये ऑक्सीजन इससे अलग हो गया, तो यहाँ पर CuO, ठीक है, ये जो कॉपर ऑक्साइड है इसमें इसका क्या हो गया, ऑक्सीजन हट गई, ऑक्सीजन का ह्रास हो गया, ऑक्सीजन की कमी हो गई, तो इसे कहते हैं अपचयन। तो ये अपचयन का एग्जाम्पल है, यहां आपको लिखना होगा, ठीक है, क्योंकि यहां जो कॉपर ऑक्साइड है इसमें से ऑक्सीजन पृथक हो जाती है, ऑक्सीजन हट जाती है, अलग हो जाती है, तो इसलिए यहां पर कॉपर ऑक्साइड का क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है, ठीक है। और यहां पर कॉपर का क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन जुड़ रही है और इसमें से ऑक्सीजन हट रही है। तो ये एग्जाम्पल ऊपर वाला तो है ऑक्सीकरण या उपचयन, नीचे वाला क्या है, अपचयन का एग्जाम्पल है। ये दोनों आपको करने हैं, ठीक। अब आप कहोगे सर इसको हम किस प्रकार से थोड़ा सा लिखें, क्या इसकी जो अगर पूछा जाए कि ऑक्सीकरण अपचयन, तो मैंने अपने नोट्स के अंदर एक छोटी सी एक सारणी बना रखी है, ऑक्सीकरण अपचयन में अंतर आ सकता है, तो उसके लिए पहले भी मैंने वीडियो में अपने इसको चर्चा की थी, आपको बताया था। ये देखिएगा, ऑक्सीकरण का मतलब उपचयन और ये दूसरा अपचयन। पदार्थ का ऑक्सीजन से संयोग जुड़ना ऑक्सीकरण कहलाता है, ऑक्सीजन की कमी होना उपचयन कहलाता है, ठीक है। इसकी, इसके अलावा और भी इसकी परिभाषाएं हैं, वो चार पॉइंट बने यहाँ, चारों बता रखे हैं, वहां से आप इनको देख सकते हो। चलिए फिर आते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 17 पर। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बोर्ड एग्जाम के अंदर ऐसे क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, ठीक है। एक भूरे रंग का चमकदार तत्व है, कोई भूरे रंग का, देखो अभी अपन ने पढ़ा था 16 के क्वेश्चन में, ठीक है, पिछले क्वेश्चन में, कि भूरे रंग का चमकदार तत्व है एक्स, उसका नाम एक्स दे दिया, को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर, उसको हमने वायु की उपस्थिति में, वायु का मतलब होता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है, ठीक है। अभी पढ़ा था आपने जस्ट अभी एक मिनट पहले, उस तत्व एक्स, यानी कि उस तत्व एक्स का नाम लिखना है, उस काले रंग के यौगिक का नाम लिखना, दोनों के नाम पूछ रहा अपन से। तो देखिए अपन को ये पता है कि अभी अपन ने ऑक्सीकरण पढ़ा था, ठीक है, तो इसमें ये जो क्रियाकलाप अभी देखा अपन ने कि ये रहा अपना कॉपर का चूर्ण, ठीक है, और ये कॉपर का जो चूर्ण है, कॉपर चूर्ण की सतह पर कॉपर ऑक्साइड की काली परत चढ़ जाती है, तो काले रंग का पदार्थ बन गया, ठीक है। क्यों बना? क्योंकि कॉपर ऑक्साइड में कॉपर में ऑक्सीजन का योग हो गया, इसलिए काला रंग का हो जाता है। तो प्रश्न क्या था, आपको इसका आंसर कैसे लिखना है? एक भूरे रंग का चमकदार तत्व एक्स को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है, तो उस तत्व है, तो आपको लिखना है कि भूरे रंग का चमकदार तत्व है एक्स है, सॉरी एक्स जो है वो कॉपर है, क्या है वो? सी you copper है, जिसको वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है। क्यों? क्योंकि कॉपर ऑक्साइड बना लेता है और कॉपर ऑक्साइड बनने के कारण वो काले रंग का हो जाता है, ठीक है। उस तत्व एक्स का नाम हो गया और काले रंग के यौगिक का नाम हो गया कॉपर ऑक्साइड। साथ में आपको यह समीकरण जरूर लिखना है भाई। देखो जब तक आप समीकरण नहीं लिखोगे पूरे नंबर नहीं मिलेंगे। ये रहा अपना वो तत्व है भूरे रंग का और ऑक्सीजन जुड़ गई इसके साथ में, ठीक, और ये कॉपर ऑक्साइड बन गया, ठीक है, काले रंग का। ये समीकरण आपको यहां लिखना है, ठीक है, जो अभी अपने ऑक्सीकरण वाले पॉइंट में पढ़ा था। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं? देखिए अपने घरों में जो खिड़कियां दरवाजे लोहे के भी कई जगह बने होते हैं, ठीक है, कुछ घरों में आपके घर में भी होगा, या फिर जो बड़े बड़े पुल वगैरह हैं, लोहे की बड़ी जो मशीन है उनको पेंट किया जाता है, ठीक है ना, प्राइमर करते हैं फिर पेंट करते हैं अपन। क्यों करते हैं? जंग से सुरक्षा के लिए। जंग का मतलब विज्ञान की भाषा में इसको अपन कहते हैं संक्षारण। जो धातुएं होती हैं वो अम्ल और नमी की उपस्थिति में, नमी बोल दो या आर्द्रता बोल दो, जब हवा के अंदर जो नमी होती है ना, बरसात के दिनों में नमी हो जाती है, पानी की बूंदें जो है वो वाष्प के रूप में होती हैं, तो उसको नमी या आर्द्रता कहते हैं। तो धातुएं जितनी भी हैं लगभग, जैसे चांदी है उसका भी संक्षारण होता है, काले रंग की परत बन जाती है, लोहे के ऊपर जो है वो भूरे रंग की परत बन जाती है, लोहे पर जंग लगता है तो, ठीक है, कॉपर जो तांबा है उसके ऊपर हरे रंग की परत बन जाती है, उसका भी संक्षारण होता है। तो ये बोल रहा है कि लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं? देखो लोहे की वस्तुओं के ऊपर जंग, जंग लगता है तो दो चीजों से लगेगा, एक दो ऑक्सीजन के साथ में विक्रिया होगी, दूसरा जल वाष्प, जल वाष्प यानी कि पानी की जो भाप है, या आर्द्र वायु बोल दीजिए या नम वायु बोल दीजिए, ठीक है। जैसे अपने घरों में लोहे की कील वगैरह अगर उनको पेंट नहीं करते अपन, लोहे की जो चीजें है ना, दरवाजे खिड़कियां, तो उनको पेंट नहीं करेंगे तो क्या होगा, हवा में जो नमी है और वायु ऑक्सीजन है उनके साथ में लोहा अभिक्रिया करेगा और अभिक्रिया करके उसका संक्षारण हो जाएगा, उसके जंग लग जाएगा और जंग लगने से लोहा जो है वो खराब हो जाता है, अपने जो लोहे के दरवाजे वगैरह हैं वो टूट जाते हैं, खराब हो जाते हैं। तो हम क्या करेंगे, जब उसके चारों तरफ पेंट कर देंगे, लोहे की वस्तु को पेंट कर देंगे, तो उसका वायु से संपर्क टूट जाएगा, ठीक है, क्योंकि बाहर जो वायु हो तो बाहर ही रह जाएगी, लोहे पे जुड़ नहीं पाएगी, और जो नम है, नमी है, जलवाष्प है, वो भी उस लोहे से नहीं जुड़ पाएगी। कहने का मतलब लोहे के चारों तरफ अपन ने पेंट कर दिया तो बाहर से जो ऑक्सीजन है वो भी लोहे के साथ अभिक्रिया नहीं कर पाएगी, और जो आर्द्र जो जल है, आर्द्रता है, नमी है, वो भी लोहे के साथ अभिक्रिया नहीं कर पाएगी। दोनों ही इस लोहे के साथ नहीं जुड़ पाएंगे क्योंकि अपन ने इसको पेंट कर दिया, इसलिए ये संक्षारण से बचाने के लिए। इसका आंसर कैसे लिखोगे आप वो देखिए कि लोहे की वस्तुओं को संक्षारण से बचाने के लिए या जंग से सुरक्षा के लिए हम उस पर पेंट करते हैं, ठीक है। ये आपको इस प्रकार से इसका आंसर लिखना है। अब देखिए ये जो क्वेश्चन है अठारह का क्वेश्चन, ये आपके एक जगह और आएगा, कहां, तीन के पार्ट में। तीन का पार्ट है संक्षारण। संक्षारण का मतलब है यानी कि अगर हवा में देखो यहाँ लंबे समय तक आर्द्र वायु में रहने पर लोहे पर भूरे रंग की पत्थर की परत जमा जम जाती है, जिसे अपन जंग कहते हैं। तो संक्षारण से सुरक्षा भी दे रखी है इस तीन के पार्ट में, ठीक है। संक्षारण से सुरक्षा देखो पेंट करके, तेल लगाकर या ग्रीस लगाकर, यशद लेपन, ये विधि अपन आगे पढ़ लेंगे, परंतु यहाँ पेंट करके लिखा ना पहला, यानी कि लोहे की वस्तुओं पर अपन पेंट कर देंगे तो उसका संक्षारण नहीं होगा, ठीक है। उनकी सुरक्षा के लिए उनसे उनकी उम्र बढ़ जाती है, वो खराब नहीं होते हैं। अब उन्नीस का क्वेश्चन है तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों। देखो तेल और वसायुक्त मतलब क्या है, जो तेल ये तली हुई चीजें, तली हुई चीजें जैसे अपने मार्केट में आप चिप्स वगैरह आते हैं ना, कुरकुरे वगैरह, ठीक है, तले हुए आते हैं ना, और भी बहुत सारे हैं। एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को, वसायुक्त जिसके अंदर घी या तेल हो, वसा का मतलब होता है घी तेल चिकनाई वाले पदार्थ, ठीक है। खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है? देखो जब तेल और वसायुक्त खाद्य पदार्थ है ना, उनके साथ में अगर ऑक्सीजन वायु जुड़ जाती है, हवा में जो ऑक्सीजन गैस है अगर वो जुड़ जाएगी तो ये तेल और वसायुक्त खाद्य पदार्थ हैं ये खराब हो जाते हैं, ठीक है, इनमें बदबू आने लगती है, इसे बोलते हैं विकृत गंधिता। विकृत गंधिता यानी कि बदबू आना और खराब हो जाना, ठीक है। गंधिता मतलब गंध, स्मेल, इनमें जो बदबू आती है उसको अपन विकृत गंधिता कहते हैं। विकृत यानी कि खराब है ना, बुरी जिसको कह सकते हैं अपन, जो बदबूदार होती है। तो अपन क्या करते हैं, इस ऑक्सीजन को तो जो चिप्स के पैकेट वगैरह आपने देखे हैं उसमें से क्या करेंगे, उसमें नाइट्रोजन गैस भर देंगे, यानी कि इस गैस को तो हटा देंगे बाहर, और क्या उस पैकेट के अंदर कौन सी गैस भर देंगे, नाइट्रोजन गैस भर देंगे। नाइट्रोजन गैस जो है वो कम क्रियाशील है, उससे इस तेल और वसायुक्त जो खाद्य पदार्थ है इसका ऑक्सीकरण नहीं होगा, ऑक्सीकरण नहीं होने से खराब नहीं होंगे। तो इसका देखिए आंसर जो है अपनी पाठ्य पुस्तक में भी अपन इसको यहाँ से कर सकते हैं, लिखा हुआ है। पाठ का जो सबसे अंतिम पॉइंट है संक्षारण के बाद में अगला ये रहा विकृत गंधिता। वसा अथवा तेल युक्त खाद्य सामग्री लंबे समय तक सुरक्षित रखा जाता है तब उनका गंध और स्वाद कैसे है ना, कैसा होता है। तो यहाँ आगे लिखा है कि उपचयित होने पर यानी कि ऑक्सीकरण होने पर तेल वसायुक्त विकृत गंधित होते हैं, उनके स्वाद और गंध जो है बदल जाते हैं, ठीक है। और उनके उपचयन से रोकने के लिए क्या करते हैं अपन, उनमें प्रति ऑक्सीकारक यानी कि बिना ऑक्सीजन वाले पदार्थ मिलाते हैं। जैसे यहाँ लिखा है चिप्स बनाने वाले चिप्स की थैली में से ऑक्सीजन को हटाकर उसमें नाइट्रोजन जैसे कम सक्रिय गैस युक्त भर देते हैं ताकि चिप्स का उपचयन न हो यानी कि ऑक्सीकरण न हो, इसलिए नाइट्रोजन गैस भरते हैं।
ठीक है, ये आपको यहाँ से इसका आंसर करना है। और अगला जो लास्ट क्वेश्चन है वो देखो, ये जो 18 का संक्षारण वाला पॉइंट था और 19 का विकृत गंजता पॉइंट, दोनों ही आ गए इसमें, संक्षारण और विकृत गंजता। निम्न पदों का वर्णन कीजिए, प्रत्येक का एक एक उदाहरण दीजिए। तो संक्षारण का उदाहरण भी दे रखा है आपने, लोहे का जंग लगना वगैरह, और विकृत गंजता का चिप्स के पैकेट वाला उदाहरण दे रखा है। तो आपको दोनों ही पॉइंट यहाँ पाठ के अंत में जो दिए गए हैं, ये अपना अलग ही पॉइंट है इसका। सबसे पाठ का तीसरा दो पॉइंट, इस पार्ट में तीन पॉइंट है। तीसरा पॉइंट, क्या आपके दैनिक जीवन में उपचयन अभिक्रियाओं के प्रभाव को देखा है? तो संक्षारण वाला पॉइंट करना है कि लोहे की बनी हुई वस्तुएं, इसके लिए मैंने अलग से वीडियो डाल रखा है, उसको आप देख सकते हो, बार बार ये करने की आवश्यकता नहीं है, ये आपको पूरा करना है इसका आंसर। ठीक है, संक्षारण का पॉइंट पूरा करना है। इसी प्रकार से विकृत गंजता का पॉइंट आपको पूरा करना है, क्योंकि ये दोबारा मैं यहाँ पर नहीं समझाऊंगा, इसके लिए आपको पिछला वीडियो जो है अलग से वीडियो डाल रखा है, उसको आप देख लीजिए, वहां संक्षारण के बारे में विस्तार से बताया गया है और विकृत गंजता के बारे में विस्तार से बताया गया है। यहाँ केवल अपन प्रश्नों के उत्तर जो है, जो अलग उत्तर है वो अपने नोट्स के अंदर आपको मैं यहाँ बता रहा हूँ। और नोट्स प्राप्त करने के लिए आप मेरे नंबर, मोबाइल नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको पीडीएफ फाइल दे दूंगा, वहां से आप इसको लिख सकते हो, या वीडियो को आप रोक करके वहां से भी आप नोट कर सकते हो ये बातें। मेरा मोबाइल नंबर है nine eight two nine one three nine four nine four. तो इस प्रकार से हमने पहला पार्ट कंप्लीट किया, पूरा पाठ पढ़ा, उसके प्रश्न उत्तर देखे, और कल से अपन जो है नेक्स्ट अपना दो का पार्ट जो है वो शुरू करेंगे। धन्यवाद।